लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस अब अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच चुका है। आपको बता दें कि उन्नीस मई यानी कि गुरुवार को आखिरी चरण का मतदान होना है और आखिरी चरण में आठ राज्यों की उनसठ सीटों पर वोटिंग होगी। इस चरण में बिहार की आठ, झारखंड की तीन, मध्य प्रदेश की आठ, पंजाब की तेरह, पश्चिम बंगाल की नौ, चंडीगढ़ की एक, उत्तर प्रदेश की तेरह और हिमाचल प्रदेश की चार सीटों पर मतदान होगा। वहीं इन सबके चुनावी नतीजे तेईस मई को घोषित किए जाएंगे। आपको बता रहे हैं कि लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस अब अपने आखिरी चरम पर है। इसी बीच उन्नीस मई को आखिरी और सातवें चरण का मतदान होना है और उसके चुनावी नतीजे तेईस मई को घोषित किए जाएंगे। उन्नीस मई को यानी कि गुरुवार को आखिरी चरण का मतदान होगा। आठ राज्यों की उनसठ सीटों पर यहां वोटिंग की जाएगी और इसके बाद आखिरकार तेईस मई को चुनावी नतीजे घोषित किए जाएंगे। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस अब अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच चुका है। पिछले दो महीने से चल रहा रैलियों और भाषणों का दौर अब खत्म हो चुका है। आखिरी चरण में आठ राज्यों की उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है और इस चरण में बिहार की आठ, झारखंड की तीन, मध्य प्रदेश की आठ और साथ ही पंजाब की तेरह और पश्चिम बंगाल की नौ सीटें, चंडीगढ़ की एक, उत्तर प्रदेश की तेरह, हिमाचल प्रदेश की चार सीटों पर कुल मिलाकर मतदान होना है और इसके चुनावी नतीजे तेईस मई को घोषित किए जाएंगे। लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस का दंगल अब अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच चुका है। आठ राज्यों की उनसठ सीटों पर सातवें और आखिरी चरण में मतदान होना है और इन सब के नतीजे तेईस मई को घोषित किए जाएंगे। उन्नीस मई को आखिरी चरण का मतदान होना है। पिछले दो महीने से चल रहा रैलियों और भाषणों का दौर भी अब खत्म हो चुका है। कुल उनसठ सीटों पर वोटिंग होनी है। इसमें बिहार की आठ सीटें शामिल हैं, झारखंड की तीन, तो वहीं मध्य प्रदेश की आठ, पंजाब की तेरह और पश्चिम बंगाल की नौ सीटें भी शामिल हैं। चंडीगढ़ की एक और उत्तर प्रदेश की तेरह सीटों पर भी वोटिंग होगी।